Kinnari's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे pindi chole. इन्हें बिना प्याज और टमाटर के सिर्फ सूखे मसालों का इस्तेमाल करके बनाएंगे। amritsar में इस तरह से chole बनाए जाते हैं, इसलिए इन्हें amritsari chole भी कहा जाता है। तो आइए देखते हैं किस तरह से हम amritsari pindi chole बनाते हैं। आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी। एक कप काबुली चने लिए हैं। काबुली चने को दो ग्लास पानी डाल के रात भर भिगो के रखेंगे। कुकर के अंदर दो तेज पत्ता, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा और एक टेबलस्पून अनारदाना डालेंगे। अनारदाना डालने से छोलों के अंदर बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। एक कपड़े के अंदर एक टीस्पून चाय पत्ती, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो लवंग और दो बड़ी इलायची रखकर उसका एनवलप बनाएंगे। एनवलप की जगह आप पोटली भी बना सकते हैं। एनवलप को सफेद धागे से सील कर दिया है, जिससे कि वो कुकर के अंदर खुल न जाए। कुकर का ढक्कन बंद करके पांच व्हिसल लगा लेंगे। खड़े मसाले और चाय पत्ती की वजह से उबलने के बाद छोलों में डार्क कलर आ जाएगा। गैस का स्विच बंद कर लेंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। कुकर एकदम ठंडा होने के बाद ही ढक्कन खोलेंगे। ढक्कन खोलने पर आप देख सकते हैं छोलों का रंग काफी डार्क दिख रहा है। अंदर रखे हुए एनवलप को निचोड़कर बाहर निकाल देंगे।
एक बर्तन के ऊपर छन्नी रखकर छोलों में रहा पानी निकाल देंगे। इस पानी को संभाल कर साइड में रख लेंगे। अब हम उबले हुए छोलों को एक कढ़ाई के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। कढ़ाई के अंदर ही कुछ सूखे मसाले करेंगे। कढ़ाई में chole और सूखे मसाले डालते वक्त हमने गैस नहीं चालू किया। बंद गैस में ही हम छोलों के अंदर सूखे मसाले डालकर मिला लेंगे। एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रहे, नमक हमने पहले भी छोलों को उबालते वक्त डाला हुआ है। साथ में आधा टेबलस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून chole masala, एक टीस्पून अनारदाना पाउडर और एक टीस्पून काला नमक डालेंगे। अंत में एक टीस्पून आमचूर पाउडर डालकर सभी मसालों को छोलों के अंदर मिला लेंगे। अब हम छोलों में तड़का लगाएँगे। एक बर्तन के अंदर पाँच से छः टेबलस्पून शुद्ध देसी घी गरम करके उसमें अजवाइन और हींग का तड़का लगाएँगे। साथ में एक टेबलस्पून हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे। एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन की पेस्ट को भी घी के अंदर पकाएँगे। एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च डालकर घी के अंदर मिला लेंगे। गैस का स्विच बंद कर लेंगे। बंद गैस में गरम-गरम घी के अंदर मसालों को थोड़ा और पकने देंगे। करीबन 30 सेकंड के बाद ये तड़का छोलों के अंदर डाल देंगे। अभी भी बंद गैस हुए ही तड़का छोलों के अंदर मिला लेंगे। मसाला मिल जाने के बाद बचाया हुआ छोलों का एक कप पानी कढ़ाई के अंदर डालेंगे। मध्यम आंच पर गैस चालू करके कढ़ाई में रहे छोलों को पकाएँगे। पाँच से सात मिनट ढक्कन बंद करके पकने देंगे। छोलों में पानी आप जितनी ग्रेवी बनानी हो उस हिसाब से डाल सकते हो।
तीन टेबलस्पून खजूर और इमली की चटनी डालकर छोलों में मिला लेंगे। चटनी डालने के बाद छोलों को और पाँच सात मिनट पकाएँगे, जिससे चटनी का टेस्ट और कलर छोलों में बैठ जाएगा। chole स्वादिष्ट और चटपटे बनेंगे। अमृतसरी pindi chole बनकर तैयार है। गैस का स्विच बंद कर लेंगे और छोलों को गरम-गरम ही सर्व करेंगे। इन छोलों को आप नान, पराठा, रोटी या कुलचे के साथ खा सकते हो। chole चावल या पुलाव के साथ भी बेहद स्वादिष्ट लगते हैं। आशा है amritsari pindi chole की मेरी ये recipe आपको पसंद आएगी। ऐसी और नई रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।